प्लेग टेक्टोनिक्स और कॉंटिनेंटल ड्रिफ्ट कॉंटिनेंटल ड्रिफ्ट, मौंटेन फर्मेशन, अर्थक्वेक्स और वालकेनोस जैसी कई घटनाओ को प्लेग टेक्टोनिक्स थेयरी से आसानी से समझा जा सकता है हमारे वीडियो स्ट्रक्चर ऑफ दी अर्थ में आपने देखा कि अर्थ की सॉलिड ट्रंस्ट, होट रॉक्स के मेंटल यानि आवरन के उपर पाई जाती है सॉलिड होने के बाद भी होट रॉक्स अर्थ की कोर में ग्लेशियर की बर्फ की तरह बहती है होट रॉक्स का इस तरह का मूवमेंट कन्वेक्शन करेंट्स के कारण होता है अर्थ सर्फेस के पास का कूल मेंटल डेंस होने के कारण आईरन कोर की तरफ सिंक करता है और less dense hot mantle Earth surface की तरफ move करता है Earth की crust इन slow moving convection currents के कारण खिसकती रहती है Earth में बहुत सी convection currents बनती हैं जो इसे कई plates में डिवाइड करती है इन plates की boundaries पे एक interesting phenomenon देखने को मिलता है यहाँ पे ध्यान दीजे के plates का shape और continents का shape एक जैसा नहीं है continents की rocks ocean crust की rocks से हलकी होने के कारण यह plates पे आसानी से move करते रहते हैं दो plates की boundary पे जहां convection currents उपर की और इस तरह move करती हैं वहाँ plates एक दूसरे से दूर जाती हैं जिससे magma यानि molten rocks का eruption होता है यह magma दोनों plates के बीच बनने वाले gap को भरता है जिससे ignisius rock, basalt की नई oceanic crust बनती है इस oceanic crust को divergent boundary कहते हैं करीब 10 करोड साल पहले अर्थ पे जब डाइनोसौर्स का राज था तद योरप और अमेरिका जुड़े हुए थे उस टाइम पे Atlantic Ocean भी नहीं था convection currents ने धीरे धीरे इन दोनों continents को अलग कर दिया continents के अलग होने से rift valley यानी दरार घाटी का निर्मान हुआ इसमें sea water भरने से नए Atlantic Ocean का जन्म हुआ आज भी Atlantic Ocean का expansion हो रहा है ocean के बीच में unusual underwater volcanoes बनते हैं इन volcanoes को black smokers कहते हैं लॉजिकली अगर कहीं पे ocean का expansion हो रहा है तो इसका किसी दूसरी जगह पर compression यानी संकुचन भी होना चाहिए जहाँ पे ocean का compression होता है वहाँ दो plates एक दूसरे की तरफ बढ़ती है plates की boundaries को convergent boundaries कहते हैं continental rocks के erosion से ocean की floor पे sediments बनते हैं ocean crust का subduction होता है यानी ये नीचे की तरफ move करता रहता है ocean crust के साथ sediments का भी subduction होता है नीचे का temperature ज्यादा होने से sediments पिखल जाते हैं melted sediments की density ocean crust की basalt rocks से कम होने के कारण ये ऊपर की ओर push किये जाते हैं जो हमें volcanoes की रूप में नजर आते हैं कई बार plates के बीच relative movement होता है plates के बीच होने वाले इस relative movement को transfer boundary कहते हैं transfer boundary phenomenon कैलिफोर्निया के सेंट एंड्रियास फॉल्ट में देखने को मिलता है plates के बीच relative movement होने से अर्थक्वेक्स के तेज जटके आते हैं अगर plates इस तरह move करती रहीं तो करीब 2 करोड साल बाद Los Angeles, San Francisco के parallel में आ जाएगा कई बार mental की single convection current उपर की तरफ move करती हैं तीरे पुराने islands का erosion होता है जिससे ये ocean में disappear हो जाते हैं oceanic crust mid oceanic ridges में लगातार बनती रहती है और oceanic boundaries पे dissipate यानी नश्ट होती रहती है इसलिए ये कभी भी 10 करोड सालों से ज़्यादा पुरानी नहीं होती हलांकि continental crust 450 करोड साल पहले अर्थ formation के बाद से ही तूट के एक दूसरे के साथ जुड़ी है 25 करोड साल पहले की अर्थ की history पे अगर हम नजर डालें तो सभी continents एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे जुड़े हुए इन continents को पैंजिया कहते हैं प्लेट्स के movement के कारण सभी continents एक दूसरे से तूट के अलग हो गए ये खटना करीब साथे 6 करोड साल पहले की है जब डाइनोसॉर्स विलप्त हुए थे प्लेट्स के अलग होने से Atlantic Ocean और Asia जैसे continents बने जिससे अर्थ को आज हम इस रूप जिससे अर्थ